कर दिया। दो एम्पायर मतलब दो बड़े बड़े समूहों में डिवाइड कर दिया। और ये किसने दिया था? टू एम्पायर सिस्टम किसने दिया था? तो जो हमारा टू एम्पायर सिस्टम था, टू एम्पायर सिस्टम किसने दिया था? ये दिया था चैटन। चैटन ने आपका दिया था। और कब दिया था? 1937 में। 1937। तो हमारा थ्री सिस्टम हो गया, थ्री किंगडम हो गया। उसके बाद भी इन लोगों को समझ नहीं आया कि अब क्या अलग किया जाए, तो इन्होंने क्या किया, थोड़ा अलग किया और थोड़ा क्या अलग किया, तो इन्होंने अब ये किंगडम में ना डिवाइड करके एम्पायर में डिवाइड करना स्टार्ट कर दिए। और कितने एम्पायर में डिवाइड किया गया? दो एम्पायर में। और दो एम्पायर हमारा कौन कौन सा था? तो इन्होंने एक काम किया और इन्होंने क्या किया, अब सारे जीवों को ये प्लांट और एनिमल में नहीं डिवाइड करके इन्होंने क्या किया, सारे जीवों को प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक में डिवाइड कर दिया। तो इन्होंने कुछ नया किया और इन्होंने क्या नया किया, सबकी जो गलतियां थी सबकी गलती को इन्होंने सुधारा। और इन्होंने क्या किया, सारे जीवों को प्लांट और एनिमल में ना डिवाइड करके इन्होंने क्या किया, प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक में डिवाइड कर दिया। तो यहां से देखें आपके इन्होंने क्या किया, सारे जो जीव थे उनको दो पार्ट्स में डिवाइड किया। एक हमारा कौन सा था, प्रतिकेंद्रकीय, जिनमें न्यूक्लियस डेवलप नहीं होता था, ये था प्रतिकेंद्रकीय। जबकि दूसरा हमारे जीव कौन से थे, यूकैरियोटिक। और यूकैरियोटिक ये हमारे कौन से थे, सुकेंद्रकीय, मतलब जिनमें न्यूक्लियस डेवलप्ड होता था, उन्होंने क्या किया, उन्होंने इसको रख दिया। तो ये सारा हमारा क्लियर हो गया कि आपका जो पहले किंगडम में डिवाइड कर रहे थे, एनिमल और प्लांट में डिवाइड कर रहे थे, इन्होंने एनिमल और प्लांट में ना डिवाइड करके इन्होंने क्या कर दिया कि जितने भी जीव हैं उनको सिर्फ दो एम्पायर में डिवाइड करेंगे। और ये दो एम्पायर कौन सा होगा, एक प्रोकैरियोटिक होगा जिनमें डेवलप न्यूक्लियस नहीं होता होगा, और दूसरा हमारा कौन सा होगा, यूकैरियोटिक होगा, जिसमें हमारा डेवलप न्यूक्लियस पाया जाता होगा। तो चलिए इन्होंने क्या बोला, तो जो हमारे बैक्टीरिया और आर्की होते हैं, बैक्टीरिया और आर्की ऑलरेडी हम आपको पढ़ा चुके हैं। तो जो भी बैक्टीरिया और आर्की होते हैं, मतलब जो भी जीवाणु और आर्की होते हैं, ये किसके पार्ट होते हैं, हमारे प्रोकैरियोटिक के, प्रोकैरियोटिक के। जबकि यूकैरियोटिक में क्या आ जाएंगे, तो इन, इन दोनों को छोड़ के बाकी जो सारे जीव हैं वो सारे जीव हमारे किसमें आ जाएंगे, तो जो सारे जीव हैं ये सारे हमारे किसमें आ जाएंगे, यूकैरियोटिक। तो ये था हमारा यूकैरियोटिक और आपका प्रोकैरियोटिक में डिवीजन, मतलब हमने सारे जीवों को क्या किया, दो एम्पायर में डिवाइड कर दिया। तो ये फाइनली तो क्लासिफिकेशन खत्म हो गया, क्लासिफिकेशन वाला पार्ट आप लोगों का खत्म हो गया।